And CAIIB made simple के इस चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से हम लोग अपने IE and IFS का MCQs डिस्कस करें का। फ्रेंड्स, हम लोग डेली लाइव सेशन कंडक्ट कर रहे हैं। इससे पहले दोस्तों मैंने आपको यूनिट वन, यूनिट टू इसका अलग अलग MCQs लाइव सेशन प्रोवाइड किया, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, प्लीज़ उसे जाकर आप देखें। और आज हम लोग MCQs यूनिट नंबर थ्री को डिस्कस करेंगे। टॉपिक का नाम है economic planning in India and NITI Aayog. तो इस पर जितने भी इंपॉर्टेंट MCQs हैं, आज हमारा शीर्षक यही है, आज इस पर ही हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। जो ह्यूमन डेवलपमेंट है ये कोर है सारे डेवलपमेंटल एफर्ट का। ये कौन से पंचवर्षीय योजना में रिकॉग्नाइज किया गया? दोस्तों आपसे, आपको पता होगा कि बहुत सारे पंचवर्षीय योजना है, तो ये human development is the core of all developmental effort, this was recognise in. So friends, correct answer है इसका eighth five year plan, option number A. मैं आपको थोड़ा बताता हूँ दोस्तों, मैं आपको थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड समझाता हूँ। देखिए, ये पहला ऐसा प्लान था, एट्थ फाइव ईयर प्लान, पहला ऐसा फाइव ईयर, पहली पंचवर्षीय योजना थी जिसने रिकॉग्नाइज किया कि ये जो ह्यूमन डेवलपमेंट है ना, this human development is the core of all development effort. So this eighth five year plan recognized that this human development is the core of all development effort. और दोस्तों प्लान डॉक्यूमेंट में क्या लिखा गया था कि जो हमारा डेवलपमेंट है, डेवलपमेंट का जो फोकस है दोस्तों वो कहाँ होना चाहिए? वो होना चाहिए लोगों पर फोकस होना चाहिए और उनके वेलबींग पे फोकस होना चाहिए। ये लिखा गया है हमारे एट्थ फाइव ईयर प्लान में। दोस्तों याद रखिएगा, एट्थ फाइव ईयर प्लान में ह्यूमन डेवलपमेंट पे तो फोकस है, लेकिन किस किस एरिया पे फोकस्ड है मैं आपको बता दूं, एजुकेशन पे फोकस्ड है, राइट, हेल्थ पे फोकस है, देन न्यूट्रिशन पे फोकस है, उसके अलावा दोस्तों एम्प्लॉयमेंट पे फोकस है, पॉवर्टी एलिवेशन, सोशल वेलफेयर, इन सभी पे फोकस है। तो ये जो आठवां पंचवर्षीय योजना था ये एक बहुत ही बड़ा टर्निंग पॉइंट था भारत के डेवलपमेंट स्ट्रेटजी में। और दोस्तों यहाँ से एक नया एरा का शुरुआत हुआ, ठीक है। देखिए हमारा एमसीक्यू सेशन में यही आपको फायदा मिलेगा, मैं एक एक ऑप्शन को आपको समझाऊंगा। तो बेसिकली यहाँ से एक नया एरा का शुरुआत हुआ जहाँ पे ह्यूमन डेवलपमेंट को देखा जाने लगा की टू इकोनॉमिक ग्रोथ, मतलब दोस्तों हमारे आर्थिक विकास के लिए इसको एक बहुत ही बहुत ही बड़ा कुंजी मानने लगा ह्यूमन डेवलपमेंट को, राइट। और दोस्तों जहाँ जहाँ तक बात है बाकी सभी ऑप्शन की, आइए उसके बारे में मैं आपको थोड़ा समझा दूं। देखिए ये जो सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान है, यहाँ जो सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान लिखा हुआ है, इसका फोकस था दोस्तों सेल्फ रिलायंस पे। मैं आपको ट्रिक भी बता दूंगा कैसे रटा जाए, कैसे इसको याद किया जाए, लेकिन आप समझ जाइए। तो sixth five year plan self reliance पे फोकस था। सेवेंथ फाइव ईयर प्लान दोस्तों एम्प्लॉयमेंट पे फोकस था। किस पे फोकस था दोस्तों? It was focus on employment and social justice. जहां तक बात करें नाइन्थ फाइव ईयर प्लान की, तो दोस्तों ये इसका भी फोकस था ह्यूमन डेवलपमेंट में, लेकिन दोस्तों इसने एक्सप्लिसिटली रिकॉग्नाइज नहीं किया, राइट। देखिए नाइन्थ फाइव ईयर प्लान का भी फोकस था ह्यूमन डेवलपमेंट पे ही, but it did not recognise explicitly that Human development is the core of all development effort. तो पहला प्लान जिसने ह्यूमन डेवलपमेंट को एक्सप्लिसिटली कहा कि ह्यूमन डेवलपमेंट जो है सारे डेवलपमेंट एफर्ट का कोर है, वो है हमारा eighth five year plan. Please remember this concept, very important. चलिए होपफुली आपको पहला क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आइए क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू आपके स्क्रीन पर है। सवाल में पूछा जा रहा है दोस्तों आपसे कि कौन से साल में पहला पंचवर्षीय योजना को लॉन्च किया गया, यानी फर्स्ट फाइव ईयर प्लान कौन से साल में लॉन्च हुआ? 1951, 1950, 1952, 1953। देखिए सही जवाब है इसका 1951। जो हमारा पहला फाइव ईयर प्लान था वो भारत में अप्रैल, अप्रैल 1951 में लॉन्च किया गया। दोस्तों ये हमारा पंचवर्षीय योजना का जो सीरीज है उसका पहला सीरीज था जिसको यूज किया गया कंट्री के इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, राइट। इसका फोकस कहाँ था दोस्तों? इसका फोकस था कि हम प्राइमरी सेक्टर को डेवलप करें, राइट। मैं आपको थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड समझा दूं। इसका फोकस ये था कि जो हमारे प्राइमरी सेक्टर्स हैं, मैं, मैंने आपको पिछले लेक्चर में सेक्टर समझाया था ना, आपने देखा होगा कि सेक्टर में प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी सेक्टर्स होते हैं। तो बेसिकली इसका फोकस था कि हम प्राइमरी सेक्टर को डेवलप करें, जैसे कि एग्रीकल्चर, इरिगेशन एक्सेट्रा। देखिए जहां तक बात है अदर ऑप्शंस की, 50, 52, 53, these are wrong, right. तो आपको मैं कुछ और पॉइंट बता दूं फर्स्ट फाइव ईयर प्लान के बारे में, एग्जाम में हो सकता है पूछा जाए, कुछ पॉइंट को ध्यान रखिए। पहला पॉइंट ध्यान रखिए कि ये प्लान जो है ड्राफ्ट किया गया प्लानिंग कमीशन के द्वारा। किसने ड्राफ्ट किया दोस्तों? प्लानिंग कमीशन ने ड्राफ्ट किया। कब ड्राफ्ट किया? 1950 में ड्राफ्ट किया। दूसरा पॉइंट याद रखिए, इसका जो चीफ आर्किटेक्ट थे वो थे पीसी महालनोबिस। इससे सवाल पूछा जा सकता है। देखिए एक क्वेश्चन से कितने सवाल बन सकते हैं वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तीसरा क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि इस प्लान का जो टारगेट ग्रोथ रेट था वो था 2.1 परसेंट, लेकिन इसका जो एक्चुअल ग्रोथ रेट था वो था 3.6 परसेंट, मतलब ये सक्सेसफुल प्लान था। और चौथा पॉइंट ये था कि इसमें IITs, Indian Institute of Technologies, इसका एस्टेब्लिशमेंट, जो पांच आईआईटीज हैं इसका एस्टेब्लिशमेंट दोस्तों इसी प्लान के अंदर हुआ था, राइट। चलिए तो आपको समझ में आ गया एक एक पॉइंट। तो करेक्ट आंसर है इसका अप्रैल 1951, option number one is the correct answer. Now
क्या आप JAIIB के एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं जो कि आगामी अक्टूबर में इसका एग्जामिनेशन का डेट आ चुका है? तो फ्रेंड्स आपके लिए मैं परफेक्ट सॉल्यूशन लाया हूँ। हमारा जो एक्सटेंसिव मॉक टेस्ट प्लान है चारों सब्जेक्ट्स का, I N I F S, A F M, P P B, R B W M, उसको डिज़ाइन ही किया गया इस तरह कि इसके माध्यम से आप अपने एग्जामिनेशन को आसानी से क्रैक कर सकते हैं। इसमें दोस्तों आपको daily quizzes, weekly unit wise mock test, ध्यान दीजिएगा मैं डेली क्विजेस की बात कर रहा हूँ, weekly unit wise mock test आपको मिलता है। उसके बाद आपको मॉड्यूल वाइज मंथली, मंथली आपको मॉड्यूल वाइज टेस्ट मिलता है और फाइनली आपको फुल लेंथ मॉक टेस्ट मिलता है। यानी चार चीज़ का कॉम्बिनेशन है, daily quizzes, unit wise weekend quiz, module wise monthly test and four full length mock test. तो फ्रेंड्स आप, आपको फुल्ली प्रिपेयर बना देगा आगामी JAIIB के एग्जामिनेशन के लिए। इसके साथ साथ दोस्तों आपको चार फुल लेंथ मॉक टेस्ट भी मिलता है। प्रत्येक मॉक टेस्ट का, प्रत्येक क्विजेस का complete solution PDF, video explanation भी आपको मिलता है, जो कि हमारे ऐप के माध्यम से आप एक्सेस कर सकते हैं और साथ ही साथ वेब प्लेटफॉर्म भी अवेलेबल है। मात्र दो सौ रुपये में दोस्तों आप हमारे JAIIB and CAIIB made simple app के माध्यम से।
तो question number three, question number three आपके स्क्रीन पर है।
इस क्वेश्चन में दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि आ, किस साल में प्लानिंग कमीशन का गठन हुआ, यानी in which year the planning commission was establish in India. Option है आपके सामने। देखिए ये सब आपके फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, राइट। तो आपको इस तरह का क्वेश्चन आना चाहिए कि सही कौन सा ईयर है। सवाल इस प्रकार के पूछे गए हैं इस बार के हमारी I N I F S के एग्जाम में। So in this question the देखिए प्लानिंग कमीशन का जो स्टैब्लिशमेंट हुआ था, मैं आपको एग्जैक्ट डेट बता देता हूँ, 15 मार्च, एग्जैक्ट डेट मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों, 15 मार्च नाइनटीन उन्नीस सौ पचास, nineteen fifty, fifteenth March nineteen fifty को एस्टेब्लिशमेंट हुआ। ये दोस्तों ब्रेन चाइल्ड था जवाहरलाल नेहरू का, भारत के पहले प्रधानमंत्री। दोस्तों जब प्लानिंग कमीशन था उसको टास्क किया गया कि वो इम्प्लीमेंट करे कंट्री 5 ईयर प्लान को। देखिए मैं आपको समझाता हूँ कुछ एडिशनल डिटेल। तो प्लानिंग कमीशन का जो एस्टेब्लिशमेंट हुआ था दोस्तों, ये हुआ था resolution of the Indian government. पहले चेयरमैन कौन थे, क्वेश्चन पूछा जाएगा, बताइए प्लानिंग कमीशन के पहले चेयरमैन कौन थे? तो दोस्तों he is none other than our Jawaharlal Nehru. He was the first prime minister of India. And planning commission के अंदर कितने मेंबर्स थे? 15 मेंबर्स थे, right. There were 15 members in the planning commission, जिसके अंदर इकोनॉमिस्ट, साइंटिस्ट, ब्यूरोक्रेट सभी थे। और प्लानिंग कमीशन का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो हेडक्वार्टर है दोस्तों इसका नई दिल्ली में। Okay, its headquarter is in, is in New Delhi. चलिए आइए क्वेश्चन नंबर 4 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 आपके स्क्रीन पर है कि भारत का जो पहला पंचवर्षीय योजना था, इसका आपसे पीरियड पूछा जा रहा है, राइट। यानी कि इसका अवधि क्या है, यानी पहले पंचवर्षीय योजना फर्स्ट 5 ईयर प्लान की पीरियड यानी अवधि कितनी है। आपके सामने चार ऑप्शंस दिए गए हैं। तो 51 टू 56 है पहला ऑप्शन, ठीक है। उसके बाद है दोस्तों 61 से 66, फिर है हमारा 69 टू 74 और लास्ट है दोस्तों 79 टू 84। बताइए क्या सही जवाब है? Please tell the correct answer to this question. देखिए भारत का जो पहला पंचवर्षीय योजना था ये 1951 में शुरू हुआ, मार्च 15 1951 और 1956 तक चला, राइट। तो इसका मेन फोकस था कि हम प्राइमरी सेक्टर को डेवलप करें, जैसे एग्रीकल्चर को, इरिगेशन को। और दोस्तों यहाँ पे इंडस्ट्रियल सेक्टर के डेवलपमेंट का भी आधार स्तंभ इसी पार्टिकुलर हमारा प्लान 5 ईयर प्लान पंचवर्षीय योजना में रखा गया, ठीक है। थोड़ा सा मैं आपको बाकी का पीरियड बता देता हूँ दोस्तों, आपको आपके नॉलेज के लिए। यहाँ पे मैं स्टार्ट ईयर लिखता हूँ और यहाँ पे मैं एंड ईयर लिखता हूँ, ठीक है। सवाल मान लीजिए पूछ ले, देखिए फर्स्ट 5 ईयर प्लान का कहाँ, कहाँ है, 1951 से लेकर 1956। सेकेंड 5 ईयर प्लान कब से है, तो 1956 से लेकर 1961। थर्ड फाइव रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो फॉर्मुलेट करेगी, इंप्लीमेंट करेगी कंट्री के 5 ईयर प्लान को, ठीक है। तो जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है वो स्टेट के हेड होते हैं, ठीक है, लेकिन उनके पास कोई फॉर्मल रोल नहीं है प्लानिंग कमीशन का। जो होम मिनिस्टर होते हैं वो इंटरनल सिक्योरिटी के हेड होते हैं।
और सेकेंड हाई रैंकिंग ऑफिशियल होते हैं गवर्नमेंट में, ठीक है। तो इन, इन सभी का कोई ऐसा रोल नहीं है, वाइस प्रेसिडेंट का भी कोई ऐसा रोल नहीं है प्लानिंग कमीशन में, तो प्राइम मिनिस्टर का सबसे इंपॉर्टेंट रोल है। Please remember option number A is correct. चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो हमारा महालनोबिस, अ, मॉडल है ये कौन से पंचवर्षीय योजना में आया था? बताइए दोस्तों, महालनोबिस मॉडल कौन से पंचवर्षीय योजना में आया था? ऑप्शन को जरा देखते हैं। पहला ऑप्शन है हमारा, अ, प-, प्रथम पंचवर्षीय योजना, दूसरा है दोस्तों second five year plan, third five year plan and fourth five year plan. बताइए आपका क्या, क्या सही जवाब है इसका? Please tell what is the correct answer to this question. So correct answer आपसे पूछा जा रहा है कि ये जो महालनोबिस प्लान है ये कौन से पंचवर्षीय योजना का शामिल। थोड़ा सा मैं आपको बैकग्राउंड समझा दूँ। देखिए ये जो महालनोबिस मॉडल है ये एक डेवलपमेंटल मॉडल था। क्या था ये बेसिकली? ये दोस्तों ये एक आपका डेवलपमेंट मॉडल था, ठीक है, डेवलपमेंट मॉडल था। और इसका दोस्तों इसको प्रपोज किया गया था, प्रपोज किया था पीसी महालनोबिस ने, इन्होंने प्रपोज किया था। वो भारत के स्टैटिस्टिशियन थे। ये मॉडल बेस्ड था आइडिया पे कि हम प्रायोरिटी दें डेवलपमेंट ऑफ हैवी इंडस्ट्री, ठीक है। मेन क्या फोकस था? हैवी इंडस्ट्री का development. So this was the main focus of this particular plan, ठीक है। तो तो मॉडल को अडॉप्ट किया गया था सेकेंड फाइव ईयर प्लान में, ठीक है। सेकंड फाइव ईयर प्लान कब से कब था बताइए? तो 1956 से लेकर 61 तक था, राइट। दोस्तों कुछ और डिटेल में आपको बता दूं तो इस मॉडल का नाम ही है पीसी महालनोबिस के बाद, और ये जो मॉडल था ये बेस्ड था सोवियत यूनियन, सोवियत यूनियन। तो सोवियत यूनियन का जो फाइव ईयर प्लान था उसके बेस पे ये मॉडल लाया गया था। हैवी इंडस्ट्री पे फोकस था और मेन फोकस था कि हैवी इंडस्ट्री का, हैवी इंडस्ट्री का डेवलपमेंट, जैसे कि स्टील हो गया, कोल हो गया, ठीक है, फिर पावर हो गया। इस मॉडल को क्रिटिसाइज़ किया गया, इस मॉडल को दोस्तों क्रिटिसाइज़ किया गया। क्यों क्रिटिसाइज़ किया गया? क्योंकि इसने एग्रीकल्चर सेक्टर के डेवलपमेंट को नेग्लेक्ट किया। दोस्तों ये जो महालनोबिस का मॉडल है ना, ये एक सिग्निफिकेंट डिपार्चर था earlier development plan of India से, क्योंकि हमारे जो इससे पहले के जो डेवलपमेंट प्लान थे उनका मेन फोकस था एग्रीकल्चर पे, लेकिन ये जो मॉडल था वो इस आइडिया पे बेस्ड था कि जो हैवी इंडस्ट्री है ये ज़रूरी है रैपिड इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए, इसीलिए इस मॉडल को क्रिटिसाइज़ किया गया, राइट, क्योंकि इसने एग्रीकल्चर सेक्टर के डेवलपमेंट को कोई इंपॉर्टेंस ना नहीं दिया। समझ में आया दोस्तों इस क्यों, क्या रीजन है, what what was the reason behind this? Okay, so now before continue our lecture दोस्तों मैं आपको बताऊं कि हमारा जो कॉम्प्रिहेंसिव प्लान है उसमें आपको ये सब बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। Unit wise concise PDF notes, 3000 plus MCQs question bank. दोस्तों आपने देखा होगा कि इस बार के मैक्सिमम क्वेश्चन हमारे क्वेश्चन बैंक से आए हैं। Daily quizzes for all subjects, video explanation for each topic, unit wise and full length mock test. So these are the advantages of this, uh, JAIIB comprehensive plan.
दोस्तों यदि आपको केवल पीडीएफ की रिक्वायरमेंट है then you can opt for our PDF plan. It cost rupees seven hundred only. And friends you will get unit wise concise PDF notes, you will get three thousand plus MCQs question bank, you will get unit wise theory and MCQ PDF. Additionally you will get previous year question, very important. Previous year question is very important. और फ्रेंड्स यदि आपको मॉक टेस्ट प्लान में अपीयर होना है, इसमें आपको डेली क्विजेज मिल जाएंगे हर एक चार सब्जेक्ट के। साथ ही साथ दोस्तों you will get unit wise mock test and you will get unit wise full length mock test. So friends don't wait for this opportunity, enroll in any of the program, install our app, enroll in any program and start preparing right now. JAIIB examination is just 3 months away, less than 3 months away, right? <clears throat> So you can use this coupon code comprehensive 10. I am again reiterating, आप इस comprehensive 10 coupon code को यूज करें, आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स पे, जो कि हमारे JAIIB के लिए हो या CAIIB के लिए हो, as per your requirement. Now friends let's come to the question number 13. Question number 13 में आपसे पूछा जा रहा है कि जो हमारी द्वितीय पंचवर्षीय योजना थी, बेसिकली इसका फोकस किस सेक्टर पे था, बताइए। जो हमारी द्वितीय यानी सेकंड, सेकंड जो हमारा, अम, 5 ईयर प्लान था, इसका फोकस किस सेक्टर पे था? तो फ्रेंड्स आपसे, अ, ऑप्शन को जरा देखते हैं। ऑप्शन में पूछा जा रहा है पब्लिक सेक्टर पे, अभी मैंने आपको बताया है, अभी we have discuss the PC Mahalanobis right development model. So इस पहला ऑप्शन कह रहा है कि इसका फोकस था पब्लिक सेक्टर पे, दूसरा कह रहा है कि प्राइवेट सेक्टर पे, तीसरा कह रहा है कि पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर दोनों पे था, और चौथा ऑप्शन कह रहा है दोस्तों कि सर्विस सेक्टर पे था। देखिए पहली बात तो समझ लीजिए कि ये जो सेकंड 5 ईयर प्लान था ये आया कब था, 1956 से लेकर 1961 के बीच में आया था। ये पहला पॉइंट समझ लीजिए। उसके बाद दोस्तों इसका फोकस था कि हम पब्लिक सेक्टर को डेवलप करें। किसे डेवलप करें? पब्लिक सेक्टर को। तो ये हमारा फर्स्ट 5 ईयर प्लान से डिपार्चर था, ठीक है। तो हमारा पहला फर्स्ट 5 ईयर प्लान था ना, इसका मेन फोकस कहाँ पे था कि हम एग्रीकल्चर सेक्टर को डेवलप करें, राइट। तो ये सेकंड 5 ईयर प्लान को महालनोबिस मॉडल पे बेस्ड था। किस मॉडल पे बेस्ड था अभी मैंने आपको बताया है। So it was based on Mahalanobis model. So public sector को देखा गया इकोनॉमिक ग्रोथ का इंजन सेकंड 5 ईयर प्लान में, और गवर्नमेंट ने हैवीली इन्वेस्ट किया हेवी इंडस्ट्री के डेवलपमेंट में। प्रा-, प्राइवेट सेक्टर को नेग्लेक्ट नहीं किया गया था सेकंड प्लान में, लेकिन जो गवर्नमेंट का फोकस था वो था कि हम पब्लिक सेक्टर को डेवलप करें, ठीक है। तो दोस्तों सेकंड प्लान एक सक्सेस था बहुत सारी, बहुत तरीके से, क्योंकि इसमें इसका जो ग्रोथ टारगेट था उसने इसने अचीव किया था, लेकिन प्लान को क्रिटिसाइज़ किया गया कि उसने एग्रीकल्चर सेक्टर को नेग्लेक्ट किया और एक लार्ज पब्लिक सेक्टर ब्यूरोक्रेसी को क्रिएट करने के लिए इसे क्रिटिसाइज़ किया गया। चलिए आगे देखते हैं, प्लान नंबर क्वेश्चन नंबर 14 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 आपके सामने है, पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा फा-, कौन फाइनल अथॉरिटी देता है 5 ईयर प्लान के अप्रूवल के लिए। यानी दोस्तों पंचवर्षीय योजना का जो अप्रूवल होता है उसमें किसका final authority, who give the final authority, ये सवाल है।
तो let let us see the option that we have. First option is Union Council of Minister, दूसरा ऑप्शन है दोस्तों प्लानिंग कमीशन, तीसरा ऑप्शन है हमारे पास, uh, Prime Minister, and the fourth option we have is National Development Council NDC। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, सही जवाब है इसका NDC, that is option number D, NDC, National Development Council. देखिए ये एक फाइनल अथॉरिटी होता है जो कि अप्रूव करते हैं 5 ईयर प्लान को, right. This question was ask. NDC के अंदर कौन-कौन होते हैं? एनडीसी के अंदर चीफ मिनिस्टर होते हैं सभी स्टेट के। It consist of chief minister of all states, ठीक है। इसके अंदर यूनियन टेरिटरी के भी चीफ मिनिस्टर होते हैं, स्टेट के भी चीफ मिनिस्टर होते हैं। एनडीसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो रिव्यू करेगा 5 ईयर प्लान को और उसमें कुछ रिकमेंडेशन करेगा गवर्नमेंट को। So this will recommendation to government, ठीक है दोस्तों। दूसरा ऑप्शन गलत है। ये जो यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर लिखा है ना, तो ये जो यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होता है, प्लानिंग कमीशन है और जो प्राइम मिनिस्टर है, इनके पास फाइनल अथॉरिटी नहीं है दोस्तों। एनडीसी के बारे में कुछ और पॉइंट मैं आपको बता दूं। देखिए एनडीसी, इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ? 1952 में एस्टेब्लिशमेंट हुआ। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। उसके बाद दोस्तों साल में एक बार मीट करते हैं। उसके बाद दोस्तों इसका डिसीजन जो है गवर्नमेंट पे बाइंडिंग होता है, ठीक है। तो ये पॉइंट को ध्यान रखना है दोस्तों। Now let's come to question number 15। Let's come to the question number 15। Let's see what are the topic we are going to discuss. Now last 5 year plan कौन सा था? अभी मैंने आपको बताया कि जो हमारा ट्वेल्थ फाइव ट्वेल्थ प्लान था, this was the last 5 year plan. Option number D is correct. Now let's see question number 16। Question number 16 is what was the major objective of the third 5 year plan? यानी दोस्तों हमारी जो तृतीय पंचवर्षीय योजना थी इसका मेजर ऑब्जेक्टिव क्या था? सो ऑप्शन को देखते हैं, socio economic development, rapid industrialisation development, regional development, financial development. दोस्तों ये जो हमारे तृतीय पंचवर्षीय योजना है इसका मेन ऑब्जेक्टिव था कि हम रीजन को डेवलप करें। तो option number C is correct. The main objective was regional, regional development. Now इनमें से कौन सा किसे कंसिडर नहीं किया जाता है NITI Aayog के लिए? तो NITI Aayog एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी भी है, स्टैट्यूटरी बॉडी भी है, या एक एग्जीक्यूटिव बॉडी है। दोस्तों NITI Aayog के बारे में सही जवाब है कि basically it is an executive body, so option number D is correct. Now let's see question number 18। 18 question में क्या बताया जा रहा है? क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि NITI Aayog एक नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। ओके, तो देखिए पहला क्वेश्चन है कि जो पहला पंचवर्षीय योजना था ये किसके मॉडल पे बेस्ड था? महालनोबिस मॉडल, वकील एंड ब्रह्मानंद मॉडल, और नेक्स्ट है हमारा Harrod Domar growth model, Solow growth model. So correct answer है दोस्तों Harrod Domar growth model. Please remember this point. देखिए जितने भी हमारे पंचवर्षीय योजना है इसके पीछे कुछ ना कुछ मॉडल्स हैं। लाइक पहले, पहले में हमारा हेराल्ड डोमर ग्रोथ मॉडल है, दूसरे में हमारा महालनोबिस मॉडल है। So please remember this, this thing very important.
Now let's see the question number 19 that we have. Uh, which three year is set as planning holiday? Bharat में किस तीन साल को प्लानिंग हॉलीडे कहा जाता है? प्लानिंग हॉलीडे का मतलब एक ऐसा पीरियड जहाँ पे आ, कोई प्लान नहीं डेवलप हुआ हो, राइट, कोई कोई प्लानिंग नहीं किया गया हो। तो बताइए वो कौन सा ईयर था? ऑप्शन को जरा देखते हैं। पहला है 65 टू 68, दूसरा है 66 टू 69, तीसरा है 68 टू 71, चौथा है 69 to 72। We have already discuss this question. Correct answer is option number B, 66 to 69। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 20। प्लानिंग कमीशन एक नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी है, एक इंडिपेंडेंट और ऑटोनोमस बॉडी है, एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, एक नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी है। दोस्तों सही जवाब है इसका कि प्लानिंग कमीशन एक नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी है। So friends, this was set of 20 question. Friends, let me remind you about about our app. आपको डेली क्विजेज यदि देना है तो दोस्तों जरूर आप इस ऐप को इंस्टॉल कर लें। प्ले स्टोर पे जाएं, JAIIB and CAIIB made simple करके सर्च करें, यानी तो दोस्तों आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन सेक्शन को this particular app in the description section, आप ऐप में दोस्तों ओ टी पी इंटर करें, ऐप में आप इंटर कर सकते हैं। और फ्रेंड्स आपको जो भी कोर्स है एज पर योर रिक्वायरमेंट, चाहे आपको पीडीएफ की रिक्वायरमेंट है, चाहे आपको वीडियोज़ की रिक्वायरमेंट है, या आपको मॉक टेस्ट की रिक्वायरमेंट है, या आपको डेली क्विजेज की रिक्वायरमेंट है, सारा चीज़ अवेलेबल है हमारे इस ऐप पे, जिसका आप हेल्प लेकर अपने JAIIB एग्जामिनेशन को काफ़ी आसान बना सकते हैं। So don't wait, just install our app, just download our app which is available on the Google Play Store.